बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टिकटॉक और इंस्टाग्राम पे वायरल होने वाली मज़ेदार सी रोस्टेड टी आजकल बहुत वायरल हो रही है, तो हम लोग भी इसको ट्राई करेंगे। वैसे भी सर्दियाँ आने वाली हैं तो चाय का तो आजकल राज होने वाला है, हर जगह चाय ही चाय होने वाली है। तो चलें जी, हम देखते हैं कि किस तरह से बनती है ये। सबसे पहले एक पैन ले लेंगे हम। पैन आप लोगों ने देख के लेना है, इसमें बिल्कुल पानी ना हो, बिल्कुल ड्राई पैन होना चाहिए। अभी मैंने इसके अंदर कोई आग वगैरह नहीं चलाई। ये मैंने दो टेबलस्पून भर के चीनी के ले लिए हैं, वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। हम क्योंकि तीन कप चाय के बना रहे हैं तो ये मैंने दो टीस्पून भर के चीनी पत्ती के लिए हैं, वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे हम लोग हल्की सी फ्लेम ऑन कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसको अब आप लोगों ने जब एक दफ़ा आग चला देनी है इसके नीचे, तो आप लोगों ने इसको बिल्कुल भी अकेला नहीं छोड़ना है, इसके पास ही रहना है, क्योंकि अगर आप लोग एक दफ़ा इसको छोड़ेंगे फिर ये नीचे से जल जाएगा और सारी चाय कड़वी हो जाएगी। इसको आप लोगों ने हिलाते रहना है। चीनी मेल्ट होना शुरू हो गई है। इसको हम दो से तीन मिनट में इस तरह से हिलाएंगे और चीनी बहुत अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाएगी। फ्लेम आप लोगों ने बिल्कुल लो रखनी है, अगर आप लोग तेज़ आग करेंगे तो ये एकदम से मेल्ट हो के जल जाएगी। ये देखिए काफ़ी हद तक चीनी मेल्ट होना शुरू हो चुकी है और पत्ती का कलर भी इसमें आना शुरू हो चुका है। तकरीबन यहाँ पे सिर्फ एक मिनट लेगी, उससे ज़्यादा नहीं लेगी, क्योंकि जब एक दफ़ा मेल्ट होना शुरू हो जाए तो फिर एकदम से चीनी मेल्ट हो जाती है सारी। ये देखिए जब इसके अंदर पत्ती का कलर आ रहा है तो शायद पत्ती थोड़ी सी फूल रही है, ये थोड़ा सा फ्लफ़ी सी हो जाएगी चीनी। अब यहाँ पे आप लोगों ने आग बंद कर देनी है क्योंकि चीनी पत्ती एकदम से मेल्ट हो चुकी है। अगर अब यहाँ पे आग चलती रहेगी तो ये नीचे से जल जाएगी और कड़वापन देगी, इसलिए आप लोग आग को बंद कर दें। फिर इसके अंदर हम दूध ऐड करते हैं। ये कुछ इस तरह से इसकी फॉर्म आ जाएगी। ये अब दूध डाल दिया है मैंने, ये एक कप अभी दूध का डाला है, अभी एक कप बाद में डालेंगे। अब यहाँ पे आग चला देनी है और ये देखिए अब आप लोगों को लग रहा होगा कि ये जी चीनी भी वेस्ट है, पत्ती भी और दूध सारा कुछ ख़राब हो चुका है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। आप लोग आग चलाएं, इसको आप एक से दो मिनट के लिए बॉयल करें तो ये सारा कुछ इसके अंदर दोबारा से मेल्ट हो जाएगा। ये देखिए सारे कुछ इसके अंदर मेल्ट हो गया। अब हम बाकी का जो बचा हुआ एक कप दूध का था वो भी इसमें डाल देंगे। ये हम तीन कप बना रहे हैं। अगर आपके पास बड़ा कप है यानी कि एक पाव वाला तो आप दो डालेंगे, अगर छोटे हैं तो आप तीन डाल लीजिए। ये अब चाय बॉयल होना शुरू हो चुकी है क्योंकि हमारी पत्ती में से पहले ही कलर निकल चुका है, उसको पकाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो हमने दूध डाला था इसके अंदर उसमें थोड़ा सा कच्चापन हो गया, इसलिए उसको हम अच्छी तरह से पकाएंगे। और जब ये तीन से चार मिनट चाय पक जाए तो फिर आपने उसको इस तरह से फेंटना ज़रूर है। चाय को फेंटी लगानी बहुत ज़रूरी है, इसके बगैर चाय मज़े की नहीं लगती।
इसको अब आप लोगों ने चार से पाँच मिनट के लिए ज़रूर फेंटना है चाय को इस तरह से। और अब जब आप लोग चाय फेंटते हैं तो फिर ये ठंडी भी हो जाती है, इसलिए आप लोगों ने सर्व करने से पहले एक दफ़ा आग तेज़ करनी है और उधर इसको अच्छी तरह से पका के फिर आप लोगों ने कपों में डालनी है। ये अब तीन से चार मिनट हो गए हैं, अब हम इसको कप में डालेंगे। ये हमने पोनी ले ली है या स्टेनर, इसको आपने थोड़ा सा कप से ऊपर रखना है ताकि इसके ऊपर बुलबुले से बन जाए, ये फोमी सी शेप आ जाए इसके ऊपर। तो इस तरह के मैंने ये छोटा कप है, ये तीन कप बने थे। अगर आप लोग बड़े बना रहे हैं तो फिर वो दो कप बन जाएंगे। तो आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर कर दें। और जो चाय के शौकीन हैं वो ज़रा कमेंट में बताएं कि कितनी दफ़ा आप लोग चाय पीते हैं दिन में। इसको भी ज़रूर ट्राई करें और फिर मुझे फीडबैक भी ज़रूर दें कि कैसी बनी थी आपकी चाय। तो चलें जी, अब मैं आऊँगी एक अच्छे से नई वीडियो के साथ। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।